जय माता दी। मित्रों, आज 24 सितंबर रविवार का दिन है। ऐसे में कैसा रहने वाला है आज का दिन? आज के दिन कौन से क्षेत्रों में कार्य करने से आपको ज्यादा सफलता, आपके मान सम्मान इस प्रकृति में बढ़ोतरी हो सकती है। आज का आपका लव लाइफ, स्वास्थ्य और आपका व्यापार कैसा रहेगा? आपके करियर में कौन सी बड़ी खुशखबरी आपको आज मिलने वाली है? कौन सी दिशा में यात्रा करना आपके लिए शुभ रहेगा? कौन से कार्य को करते समय आपको सावधान, सतर्क और संभल कर रहने की जरूरत होगी? किस प्रकार के कार्य को करने से आपके समाज में इज्जत बढ़ने वाली है और समाज वाले, घर वाले, परिवार वाले किस प्रकार से आपकी इज्जत करने वाले हैं। मित्रों, आज के दिन आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहेगा आपको बताएंगे इन सभी के बारे में। इसी के साथ आपको आपके जीवन में किस प्रकार से जीवन की कार्य क्षेत्र में बड़ी प्रसन्नता की प्राप्ति होगी, आपके घर परिवार में चल रहे मतभेदों को किस प्रकार से आज आप दूर कर सकोगे और किस प्रकार से आर्थिक तंगियों से आपको छुटकारा मिलेगा, मित्रों आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिर तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपके लिए आज का दिन खुशियों से भरा रहने वाला है। कार्यक्षेत्र में बहुत बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति आपको शुरुआत से ही मिलने वाली है। आज आपका काफी दिनों से रुका हुआ कार्य भी पूरा होने से आपको रिलैक्स फील महसूस होगा। आप जिस काम को बहुत लंबे समय से करने के प्रयास कर रहे थे उन कामों को आप आसानी से अब कर पाने में सफल होंगे। आपके सभी रुके हुए कार्य भी आज बनने वाले हैं। इस राशि के छात्रों को आज का दिन अनुकूल लगने वाला है, अनुकूल रहने वाला है। जल्द ही आप करियर में कुछ नया मुकाम पाने वाले हैं। मित्रों, आप लोगों को बताना चाहेंगे कि जो लोग खास तौर पर साइंस से जुड़े छात्र हैं उन लोगों के लिए दिन काफी फायदेमंद रहेगा, उन लोगों के लिए दिन काफी उन्नतिदायक रहेगा। मित्रों, आज के दिन आप अपनी योजनाओं को साझा कर सकते हैं, योजनाओं को पूर्ण कर सकोगे और आपके सभी कार्य भी सफलता को हासिल करने वाले हैं। मित्रों, आज के दिन आप लोगों को माता-पिता के साथ किसी रिश्तेदार के घर जाना पड़ सकता है या फिर आप जा सकते हैं। आज के दिन आप अपने जीवन में समस्त प्रकार की समस्याओं से छुटकारा पाने में सफल होंगे। कार्यक्षेत्र में भी बहुत बड़ा अनुकूल वातावरण आज आपको मिलने वाला है। आज कार्यस्थल पर भी कोई बड़ा ऑफर मिलने से धन लाभ होने का योग बना हुआ है। धन लाभ की प्राप्ति आज चारों तरफ से होने वाली है। मित्रों, इसी के साथ कार्य को लेकर, व्यापार व्यवसाय को लेकर और जीवन में अलग-अलग क्षेत्रों से अलग-अलग प्रकार की परिस्थितियां आपको देखने को मिलेंगी। परिवार वालों के साथ मनोरंजन के लिए आप कहीं ट्रिप पर जाने का प्लान भी बना सकते हैं। ट्रिप पर भी जाने का योजना बन सकती है जो आपके लिए काफी शुभ रहेगी, काफी अच्छा रहेगा। इसी के साथ आज के दिन आपको लिए जीवन में उन्नति को हासिल करने के लिए, तरक्की को हासिल करने के लिए बेहतरीन रहने वाला है। जो छात्र कॉलेज में नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं उन लोगों को कार्यक्षेत्र में आप अपनी गलतियों को सुधार पाने में बहुत ही सफल रहेंगे। जो छात्र कॉलेज में नए प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं उन लोगों को जल्दी ही अपनी तैयारी को पूरी कर लेना उन लोगों के लिए बेहतरीन रहेगा, सौभाग्यशाली रहेगा, पूरा सहयोग मिलने वाला है। आज कोई भी काम करते समय आपको बुजुर्गों का आशीर्वाद जरूर लेना चाहिए। किसी भी प्रोजेक्ट की शुरुआत करने के लिए आपको आपके बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना आपके लिए काफी उत्तम रहेगा। इससे आपको काम में मदद मिलेगी, काम में आपका जल्दबाजी होगा और आपको आपके जीवन में बड़ी प्रसन्नता मिलेगी। साथियों के साथ भी आज आपका दिन अच्छा गुजरेगा। जो लोगों का बेरोजगार का आलम झेल रहे हैं काफी लंबे समय से, अगर आप किसी बड़ी परेशानी में हैं, अगर आपको जॉब का काफ़ी दिक्कत हो रहा है तो उन समस्याओं से भी आज आप काफ़ी सुधार पा सकोगे। कार्यक्षेत्र में काफ़ी बड़ी परिवर्तन होने वाला है। इसी के साथ मित्रों, आज के दिन आपको आपके जीवन में कुछ नया सीखने को मिलेगा, कुछ नया करने को मिलेगा। अपने कारोबार के खर्च के साथ साथ निजी खर्च में भी आपको बैलेंस बनाकर रखने की जरूरत होगी। खर्चे आपको कम से कम करने की जरूरत होगी। अगर आप अधिक से अधिक खर्चों को करोगे तो आपके लिए थोड़ी सी परेशानी का कारण बन सकता है, इसलिए खर्चों को कंट्रोल में रखना आपके लिए जरूरी होगा। आज का दिन आपके लिए फेवरेबल रहने वाला है और आज के दिन कुछ लोगों को अपने आपसे किसी नई कार्यक्षेत्र में मदद मिल सकेगी। आपसे कोई मदद भी मांग सकता है, उनकी मदद करना आपके लिए सौभाग्यशाली रहेगा। परिवार में आपके गुणों की तारीफें हो सकती हैं और किसी नई तकनीकी को अपनाने से आपके व्यापार में इजाफा होगा, व्यवसाय में इजाफा होगा। जीवन साथी के साथ आप डिनर करने का प्रोग्राम बनाओगे जो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा। जो लोग संगीत या गायन के क्षेत्र से जुड़े हैं उन लोगों को किसी बड़ी जगह परफॉर्म करने का मौका मिल सकता है, बड़े क्षेत्र में अपना योगदान देने का मौका मिल सकता है। आज आपका दिन सामान्य से काफी बेहतर होगा, सामान्य से काफी बड़े और उन्नतिदायक होगा। आज आपको नए लोगों से थोड़ा संभल कर रहने का जरूरत होगा। अनजान लोगों से आपको सतर्क रहने की जरूरत होगी, क्योंकि अनजान लोग आपके फायदा उठा सकते हैं और आपको कुछ ऐसी परिस्थितियों में डाल सकते हैं जो आपके लिए परेशानीदायक हो सकती है। इसलिए आपको संभल कर रहना होगा उन लोगों से जो आप लोगों के लिए नए हों। आज आपके ऑफिस में काम को लेकर कोई बड़ी और कोई ऐसी मीटिंग हो सकती है जो आपके लिए उन्नतिदायक होगा और किसी बड़े प्रोजेक्ट में आपको सहयोग करेगा। आपको अपनी हर चीज को परफेक्ट रखने की जरूरत हैगी। वो उसी के साथ आपको अपने गुस्से वाले तेवर को कम करना होगा। गुस्से को कम करना आपके लिए आज सबसे ज़्यादा जरूरी रहेगा, क्योंकि गुस्सा आपके बने बनाए कार्य को बिगाड़ सकता है। इसलिए आपको गुस्सा करने से बचना चाहिए। गुस्सा नहीं करें तो ही आपके लिए बेहतरीन होगा। आज आपको किसी नए काम की शुरुआत करने के लिए आज का दिन काफी उत्तम रहने वाला है, काफी शुभ रहने वाला है। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।